गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे modes of settlement of industrial disputes की। इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट को सेटल डाउन करने के लिए एक मशीनरी का निर्माण किया गया है, जिसे हम machinery for settlement of industrial dispute कह सकते हैं। इस मशीनरी का काम क्या है कि <clears throat> dispute की इंक्वायरी करना और उसके बाद उसको सेटल करने के लिए प्रयास करना, ठीक है। जिसके तीन पार्ट्स हैं, voluntary settlement and conciliation. तो आज हम इसके ऊपर बात करेंगे। Voluntary settlement and conciliation का मतलब क्या है कि एक तो स्वैच्छिक आप सेटलमेंट करें, अगर वर्कर्स और एम्प्लॉयज़ मिलकर इस तरीके का सेटलमेंट अपने लेवल पे कर लेते हैं, that is voluntary settlement. Conciliation का मतलब है कि समझौता, यानी कि कोई ना कोई तीसरा पक्षकार आपके बीच में आएगा और वो आपको समझौता कराएगा, चाहे वो एक पर्सन हो चाहे वो पूरा बोर्ड हो, ठीक है। उसके बारे में हम थोड़ा सा बाद में बात करेंगे। सबसे पहले हम voluntary settlement पर आते हैं कि voluntary settlement में जैसे वर्क्स कमेटी है, राइट। तो वर्क्स कमेटी क्या है? वर्क्स कमेटी मतलब एक एक समिति, एक कमेटी जिसके अंदर कुछ लोग हैं, कुछ मेंबर्स हैं। अब ये मेंबर्स दोनों पक्षकारों की तरफ से होंगे, ये एम्प्लॉयर की तरफ से भी हैं, एम्प्लॉय की तरफ से भी हैं, मतलब वर्कर्स की तरफ से भी हैं और उधर से एम्प्लॉयर एम्प्लॉयर की तरफ से भी हैं, ठीक है। अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट एक स्पेशल ऑर्डर पास करके ऐसे एस्टेब्लिशमेंट जो कि जिसमें हंड्रेड वर्कर्स पूरे साल में कभी भी काम कर रहे हों या इस समय भी, भी काम कर सकते हैं, हो सकता है इस समय भी हंड्रेड वर्कर्स काम कर रहे हों, उससे ज़्यादा भी हो सकता है, मिनिमम हंड्रेड वर्कर्स होने चाहिए, ठीक है। तो मिनिमम हंड्रेड वर्कर्स पूरे साल पिछले बारह महीनों में कभी भी अगर वहाँ पे काम कर रहे हैं या कर रहे थे तो ऐसे इंडस्ट्रियल एस्टेब्लिशमेंट में appropriate government special order pass करके वर्क्स कमेटी बनाने के आ, के लिए कह सकती है। तो वर्क्स कमेटी में कुछ लोग होंगे जिसमें दोनों पक्षकारों के इक्वल इक्वल रिप्रेजेंटेटिव होंगे। और वर्क्स कमेटी का जो काम है वो एक तरीके से शांति बनाए रखना है, मतलब इस तरीके का कोई सिचुएशन ही नहीं आने देनी कि ऐसा कोई डिस्प्यूट हो, मतलब prevention is better than cure वाला कॉन्सेप्ट इन्हें अपनाना है कि अगर कोई भी झगड़ा हो उससे पहले ही उसको सॉर्ट आउट कर ले, यानी उसका जो भी हमें लग रहा हो कि ऐसा कोई डिस्प्यूट हो सकता है तो उसको, उस चीज़ को, उस जड़ को, उस रीज़न को पहले ही ख़त्म कर देना। तो ये दोनों पक्षकार एक जॉइंट एफर्ट करते हैं, राइट। ये दोनों की तरफ से एक कोशिश रहेगी कि ऐसा कोई भी सिचुएशन, ऐसी कोई सर्कमस्टांसेस आ ही ना पाए, ठीक है। तो obviously daily day to day routine work के से, से रिलेटेड बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है। कभी सेफ्टी को लेकर प्रॉब्लम है, कोई सप्लाई सर्विसेज को लेकर प्रॉब्लम है, सैलरी को लेकर प्रॉब्लम है, कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो प्रॉब्लम ना आए उससे लिए ज़रूरी है कि एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट किया जाए जिसमें दोनों पक्षकार जो है बड़े स्मूथली और बड़े काम तरीके से जो है काम को अंजाम दे। तो it's a joint effort और हालाँकि डिसीज़न मतलब वर्क्स कमेटी अगर मान लीजिए किसी होने वाले डिस्प्यूट के ऊपर कोई डिसीज़न या यानी कि कोई ऐसा अपना राय, अपना ओपिनियन रखती है, उसको मानना या ना मानना ये ज़रूरी नहीं है। हो सकता है दोनों पक्षकार मान भी जाएँ और हो सकता है नहीं भी माने। मे भी एक पक्षकार को ये लगे कि वर्क्स कमेटी जो डिसीज़न ले रही है वो एक तरफा है, यानी कि बाइस्ड है। तो ऐसे केस में वर्क्स कमेटी के ऊपर ये कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है कि उसको अपना डिसीज़न मनवाना ही है। उसका काम सिर्फ एक तरीके से अपना ओपिनियन रखना है, मानना या ना मानना दोनों पक्षकार के हाथ, हाथों में है, ठीक है। और क्योंकि दोनों की तरफ से इक्वल इक्वल रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, इसलिए जो एम्प्लॉयर यानी कि मैनेजमेंट की तरफ से जो रिप्रेजेंटेटिव होंगे उसमें एक चेयरमैन उसमें से बना दिया जाएगा और डिप्टी चेयरमैन जो है वो वर्कर्स के पार्ट पे, वर्कर्स के रिप्रेजेंटेटिव में से बन सकता है, ठीक है। ये तो हो गया हमारा वर्क्स कमेटी का कॉन्सेप्ट। अब बात करते हैं conciliation ऑफिसर की, जिन्हें आप समझौता अधिकारी कहेंगे, ठीक है। समझौता अधिकारी कैसे लगाए जाएँगे? तो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट जो है नोटिफिकेशन जारी करके, मतलब एक सूचना जारी करके, और सूचना किस तरीके से जारी की जाती है? ऑफिशियल गजट में, यानी सरकारी एक राजपत्र बोलते हैं उसको हिंदी में, ऑफिशियल जो गैजेट होता है उसके अंदर ये सूचना जारी की जाती है कि इस तरीके से conciliation ऑफिसर लगाए जाएं, या एक लगाया जाए, एक से ज़्यादा लगाए जाएं। और ये ऑफिसर जो है वो पर्टिकुलर एरिया के लिए लगाए जाते हैं, पर्टिकुलर एस्टेब्लिशमेंट यानी जो भी इंडस्ट्री है उसके लिए लगाए जाएंगे, परमानेंटली भी हो सकते हैं और थोड़े टाइम के लिए भी हो सकते हैं, ठीक है। अब इनका काम क्या है conciliation ऑफिसर का? डेफिनेटली समझौता अधिकारी है तो उसका काम तो समझौता कराना ही है। तो वो किस लिए आया है, उसको किस लिए लगाया गया है कि जब डिस्प्यूट होगा तो उसका काम जो है वो डिस्प्यूट को या उन दोनों पार्टीज़ के बीच में एक तरह से समझौता कराना है। और समझौता कराने का जो प्रोसीजर वो फॉलो करेगा वो एक्ट के अकॉर्डिंगली करेगा। डिपेंड करता है कि इंडस्ट्री किस तरह की है। जैसे मान लीजिए पब्लिक यूटिलिटी कोई सर्विस है, जैसे वाटर है, इलेक्ट्रिसिटी है, बेसिक जो आप सर्विसेज कह सकते हैं, उन सर्विसेज के लिए किस तरीके जो डिस्प्यूट होंगे उसका सेटलमेंट करने का तरीका जो है वो डिफरेंट होगा, ठीक है। तो उसको वो सारे प्रोसीजर फॉलो करने होंगे। और अपनी रिपोर्ट जब भी वो समझौता कराएगा या जो भी उसका ओपिनियन होगा वो अपनी रिपोर्ट अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट को भेज देगा चौदह दिन के अंदर अंदर, अगर वो किसी डिसीज़न पे पहुंचता है तो, ठीक है।
यानी कि अगर दोनों पक्षकार अब मान गए हैं, उनका झगड़ा ख़त्म हो गया है और उन्होंने एक मेमोरेंडम भी साइन कर दिए हैं कि यस अब हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम एक दूसरे की ये बातें मानने को तैयार हैं, तो उससे रिलेटेड एक रिपोर्ट और मेमोरेंडम की एक कॉपी जो है अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट के पास चौदह दिन के अंदर अंदर ये कंसिलेशन ऑफिसर पहुंचाएगा, इनकी ड्यूटी है। और इस चौदह दिन का जो टाइम है that can be extended और that can be shorten, यानी कि उसको कम भी किया जा सकता है और वो बढ़ाया भी जा सकता है, डिपेंड करता है कि अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट को कैसा ज़रूरत महसूस हुई है उसके अकॉर्डिंगली, ठीक है। और ज़रूरी नहीं है कि किसी समझौते पर पहुंच ही गए। मान लीजिए कोई विवाद इतना बड़ा है कि भाई समझौता अधिकारी ने भी हाथ खड़े कर लिए, क्यों? क्योंकि उसका उसको आ, वो किसी डिसीज़न में नहीं पहुंच पाए, ठीक है, तो उसकी भी एक रिपोर्ट उनको बतानी होगी ना रीज़न के साथ कि ऐसा क्यों हुआ, क्या रीज़न थे जिसकी वजह से कोई विवाद सुलझ ही नहीं पाया, ठीक है। और कंसिलेशन ऑफिसर का डिसीज़न भी एडमिनिस्ट्रेटिव तो कह सकते हैं पर जुडिशियल नहीं कह सकते, मतलब उसको मानना या ना मानना वो पार्टीज़ के हाथ में है। एज उनका काम सिर्फ मीडिएटर का काम है जो सिर्फ जो है इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट को कंट्रोल करने के लिए आया है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आ, वो उस उसका उसका कार्य जो है वो प्रशासनिक कह सकते हो आप, बट आप न्यायिक नहीं कह सकते, ठीक है। गवर्नमेंट को अगर ये लगता है अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट को कि अगर इस डिस्प्यूट को आगे रेफ़र किया जाना चाहिए किसी और अथॉरिटी के आगे, तो ऐसा कर सकती है और रीज़न के साथ दोनों पार्टीज़ को एक नोटिस दे देगी कि भाई हम अपना आपका जो डिस्प्यूट है ये इस जगह पर रेफ़र कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन अगर उन्हें लगता है कि रेफरेंस की ज़रूरत नहीं है तो भी उसके जो डिसीज़न का जो जो रीज़न है उसको उसके बारे में कम्युनिकेट किया जाएगा अदर पार्टी, जो भी पार्टीज़ हैं, वर्कर्स हैं और मैनेजमेंट है, ठीक है। तो ये दूसरा जो पॉइंट हुआ हमारा कंसिलेशन ऑफिसर का। पहला क्या था हमारा? पहला था voluntary settlement के अंतर्गत works committee number one, second one is conciliation officer. अब आ जाता है board of conciliation. Board of conciliation मतलब कंसिलेशन का बोर्ड, कंसिलेशन बोर्ड, समझौता बोर्ड इसे आप कहेंगे। तो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट बिल्कुल सेम प्रोसीजर से, यानी कि ऑफिशियल गजट में एक सूचना जारी करके, एक नोटिफिकेशन देकर बोर्ड का निर्माण कर सकती है। और बोर्ड में मेंबर्स का सुन लीजिए, बोर्ड में मेंबर जो एक तो चेयरमैन होगा, राइट, और दो मेंबर या चार होंगे, या दो होंगे या चार होंगे। अब अगर दो हैं तो दोनों तरफ से एक एक मेंबर दोनों पक्षकारों से, और अगर चार हैं तो दोनों तरफ से दो दो मेंबर होंगे, मतलब मेंबर हमेशा इक्वल रहेंगे, वो इधर उधर नहीं हो सकते। चेयरमैन एक रहेंगे, चेयरमैन जो है इंडिपेंडेंट पर्सन होना चाहिए, वो ना तो इस पार्टी का ना ही उस पार्टी का होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर चेयरमैन एज आ एक पक्षकार का हमने ले लिया तो जो डिसीज़न है वो बायस होने के चांसेस हैं, इसीलिए ऐसा किया जाता है, ठीक है। और मेंबर्स की जो अपॉइंटमेंट है वो रिकमेंडेशन के आधार पर की जाएगी, दोनों पार्टीज रिकमेंड करेंगी उसके आधार पर मेंबर्स की अपॉइंटमेंट की जाएगी, ठीक है।
अपॉइंटमेंट एक सेकेंड हाँ। अगर दोनों पक्षकारों में से कोई भी पक्षकार मतलब चाहे वर्कर्स हों या फिर वो मैनेजमेंट हो, अगर रिकमेंड करते ही नहीं है तो फिर अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट अपने लेवल पर मेंबर अपॉइंट कर देगी, ठीक है? अब रह गई कोरम की बात। मान लीजिए क्योंकि बोर्ड है तो बोर्ड की मीटिंग्स भी होंगी, राइट? तो बोर्ड में मीटिंग के लिए कोरम कोरम होता है कि मिनिमम नंबर ऑफ़ मेंबर्स जिनको प्रेजेंट होना चाहिए, राइट? अगर मान लीजिए चार मेंबर हैं और एक चेयरमैन है तो टोटल पाँच हो गए, तो कोरम यहाँ पर तीन है, यानी कि कम से कम तीन मेंबर होंगे तो मीटिंग स्टार्ट होगी, वरना मीटिंग कैंसिल हो जाएगी। सिमिलरली अगर दो मेंबर और एक चेयरमैन है तो तीन में से कम से कम दो लोगों का होना अनिवार्य है, नहीं तो मीटिंग नहीं होगी। कभी कभी ऐसा भी होता है, मान लीजिए चेयरमैन ही नहीं है तो मे बी इस केस में तो मीटिंग फिर बिल्कुल ही नहीं हो पाएगी, क्योंकि बिना चेयरमैन के ये भी हो सकता है कि चेयरमैन प्रेजेंट ना हो या चेयरमैन की पोस्ट खाली हो। तो जब तक चेयरमैन की पोस्ट फिल नहीं की जाती तब तक इस तरह की मीटिंग्स या ये बोर्ड की कार्यवाही सस्पेंड मानी जाती है, नहीं हो सकती, ठीक है। बोर्ड एक परमानेंट बॉडी नहीं है। बोर्ड का निर्माण सिर्फ तभी किया जाता है जब कोई डिस्प्यूट हो जाता है, और डिस्प्यूट भी ऐसा जो बड़ा कॉम्प्लिकेटेड नेचर का है, जो थोड़ा इम्पॉर्टेंट है इस तरीके का, मतलब डिस्प्यूट इम्पॉर्टेंट नहीं है लेकिन उसका जो दायरा है वो इतना बड़ा है कि उसके ऊपर हमें स्पेशली फोकस करना पड़ेगा, तो उसका उसका सेटल होना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए वो इम्पॉर्टेंट है। और जो दूसरी बात क्या कह रही थी मैं कि कॉम्प्लिकेटेड डिस्प्यूट है, इसीलिए इसका निर्माण किया जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि board of conciliation is not a permanent body, ठीक है। Now we will uh, do what are the main differences between work committee and conciliation board. अभी अभी आपने दोनों चीज़ें पढ़ ली ना, वर्क्स कमेटी तो सबसे पहले पढ़ी थी, तो वर्क्स कमेटी में क्या क्या देखा था हमने कि डिस्प्यूट होने से पहले ही, मतलब एक तरीके से आ, आ, कोई भी ऐसा काम ही नहीं करना, कोई ऐसा माहौल ही क्रिएट नहीं करना कि डिस्प्यूट हो। यहाँ तो भाई डिस्प्यूट हो चुका है तो ही बोर्ड जो है अस्तित्व में आया है। वर्क्स कमेटी के जो मेंबर्स हैं वो संख्या उनकी ज़्यादा होती है, इसमें दो या चार जो मैंने आपको बताए थे। फिर उसके बाद है दोनों तरफ से इक्वल इक्वल पर्सन होने चाहिए, लेकिन कभी-कभी किसी पर्टिकुलर सर्कमस्टांस में आ, जो वर्कर के रिप्रेजेंटेटिव हैं वो एग्जीड कर सकते हैं एम्प्लॉयर के रिप्रेजेंटेटिव से, मतलब वो ज़्यादा हो सकते हैं वर्कर के रिप्रेजेंटेटिव। इस केस में ऐसा नहीं हो सकता। यहाँ पर जो चेयरमैन है वो कहाँ से इलेक्ट होगा, एम्प्लॉयर के उधर से, और जो हमारा डिप्टी चेयरमैन है वो कहाँ से होगा, वर्कमैन के रिप्रेजेंटेटिव से। यहाँ ऐसी कोई प्रैक्टिस नहीं है। उसके चेयरमैन तो है लेकिन वो इंडिपेंडेंट है, ठीक है ना। फिर उसके बाद आ रहा है the board's function. Board का फंक्शन कब स्टार्ट होता है, जब वर्क्स कमेटी का फंक्शन खत्म हो जाता है। मतलब वर्क्स कमेटी ने कहा जी हमारे बस का नहीं है, ये तो झगड़ा करके ही मानेंगे, और झगड़ा हो गया और उसके बाद जो है बोर्ड का काम स्टार्ट होगा, या कंसिलिएशन ऑफिसर भी तभी आता है। लेकिन यहाँ पे क्या सीन है, यहाँ पे वही वाली बात कि बोर्ड का काम कब स्टार्ट होगा, जब वर्क्स कमेटी का ख़त्म हो जाएगा, सिंपल, ठीक है। चलिए ये बात क्लियर हो गई हमें। अब लास्ट पॉइंट करते हैं कोर्ट्स ऑफ इंक्वायरी। तो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट सेम प्रोसीजर यानी नोटिफिकेशन जारी करके ऑफिशियल गजट में नोटिफिकेशन जारी करती है और कोर्ट ऑफ इंक्वायरी का निर्माण करती है। ये इसमें एक मेंबर भी हो सकता है, एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं। हमें देखने में थोड़ा अजीब लग रहा होगा कि अच्छा कोर्ट में एक ही मेंबर, डेफिनेटली वन मेंबर और मोर देन वन मेंबर, लेकिन इंडिपेंडेंट होने चाहिए, मतलब दोनों पक्षकारों में से नहीं होना चाहिए। दूसरी बात, अगर एक से ज़्यादा पर्सन है तो एक चेयरमैन भी ज़रूर होगा। कोरम की बात करते हैं। कोरम जो है वो डिपेंड करेगा रूल्स के आधार पर, जो रूल्स उस समय फिक्स किए जाएंगे। अगर कोई कोरम नहीं है तो बहुत अच्छी बात है, और चेयरमैन ही नहीं है या चेयरमैन की पोस्ट खाली है तो मीटिंग जो है या फिर जो बोर्ड की कार्रवाई है वो सच नहीं हो पाएगी जब तक चेयरमैन की अपॉइंटमेंट नहीं होती। कोर्ट ऑफ इंक्वायरी अपनी रिपोर्ट छः महीने के अंदर अंदर अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट को देगी, जो भी उसको कार्य सौंपा गया है इन्वेस्टिगेशन का और अपनी रिपोर्ट देने का। दोनों में क्या फ़र्क है, कोर्ट ऑफ इंक्वायरी में और ये वाला कंसिलिएशन बोर्ड में फ़र्क क्या कह सकते हो? यहीं से ही उठा लेते हैं पॉइंट्स। बोर्ड का काम जो है वो वर्क्स कमेटी के बाद स्टार्ट होता है, लेकिन इसके बाद कोर्ट ऑफ इंक्वायरी का काम है। बोर्ड में दो या चार मेंबर है, आपने उसमें देखा, इसमें एक भी हो सकता है, एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं। रिप्रेजेंटेशन उसमें इक्वल रहेगा, उसमें रिप्रेजेंटेशन का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। इसमें किस चीज़ की प्रैक्टिस नहीं है, एक बार चेक कर लेते हैं। आ, हाँ, दोनों चेयरमैन और वाइस चेयरमैन का सीन है। इसमें चेयरमैन तो है, जो कोर्ट ऑफ इंक्वायरी है उसमें चेयरमैन तो है, लेकिन वो इंडिपेंडेंट होना चाहिए। फिर उसके बाद यहाँ पे वही पॉइंट था कि वर्क्स कमेटी का काम खत्म होगा तो बोर्ड का शुरू होगा। और आप यहाँ कह सकते हैं कि अगर बोर्ड से काम नहीं बन पाया तो कोर्ट ऑफ इंक्वायरी से काम चलाना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये एक तरीके से, अच्छा, बोर्ड का जो काम है वो प्रमोट करना है दोनों के सेटलमेंट को, एक तरीके सेटलमेंट को प्रमोट करना है, मतलब आ, वो थोड़ा शांति से काम करने में विश्वास रखते हैं, दोनों पार्टीज़ को कन्विंस करेंगे। लेकिन हमारी जो कोर्ट ऑफ इंक्वायरी है, ठीक है, ये वाली कोर्ट ऑफ इंक्वायरी, इसका काम रीजंस को फाइंड आउट करना है, क्यों हुआ। उसमें इतना टेंशन उस पर नहीं डाल रहे, उसमें बोर्ड में तो है दोनों पार्टीज़ को कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन कोर्ट ऑफ इंक्वायरी रीज़न पे जाती है कि रीज़न क्या है, तो एक तरीके से फैक्ट्स पर बेस्ड है ये वाली मशीनरी। तो आज हमने बात करी चार तरीके की मशीनरी की। मशीनरी तो खैर एक ही है, उसकी टाइप्स हैं, एक voluntary settlement है, फिर आगे एडजुडिकेशन आएगा, नेक्स्ट आर्बिट्रेशन आएगा। लेकिन voluntary settlement में हम अगर हम जाएंगे तो उसमें there are four types: works committee, conciliation officer, board of conciliation and court of inquiry. So that's all for this video. Thank you so much. Bye bye. Take care.